नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का natural life में एक बार फिर से। दोस्तों, आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ पुराने सोफ़ा कवर का बहुत ही अच्छा यूज़फुल इस्तेमाल। आपके पास भी है इस तरीके के सोफ़ा कवर तो वो आपको लेना है। और देखिए, मैंने दो पीस लिए हैं, दोनों को इस तरीके से सेट करके रखा है और फाइव इंच पर मार्क कर लिया है। इसे सीधी लाइन में ड्रॉ कर लेंगे। अब यहाँ से इसे हमें कट कर लेना है। आपके पास भी अगर इस तरीके के सोफ़ा कवर पड़े हैं तो वो काफ़ी ज़्यादा मजबूत होते हैं, आप उसका अच्छे से अच्छा इस्तेमाल कर सकते हैं और यूज़फुल चीज़ें बना सकते हैं। तो आज ऐसी ही एक यूज़फुल चीज़ मैं आपसे बना रही हूँ। तो ये देखिए, फाइव इंच पर मार्क करने के बाद फिर से उसी साइज़ का एक और मैंने बॉर्डर यहाँ पर डबल फैब्रिक में कट कर लिया है। अब जो बचा हुआ फैब्रिक था उसे मैंने जॉइंट कर लिया है और एक ये लंबा फैब्रिक बना लिया है। अब ये इस तरीके के शेप का एक पीस हमारे पास रेडी हो जाएगा। अब जो हमने बेल्ट कट किए थे वो हमें लेने हैं और इस बेल्ट को हम दो बेल्ट को अटैच कर लेंगे। तो ये देखिए, ये बेल्ट अटैच हो चुके हैं। इसके बाद आपको इस तरीके से इसका मेज़रमेंट लेना है। यहाँ पर हम फोल्ड करके रखेंगे क्योंकि हमने जो फैब्रिक है उसे डबल रखा था। अब इसका पूरा जो राउंड में जितना मेज़रमेंट आ रहा है वो आपको लेना है। और देखिए, इस तरीके से हम लास्ट में भी इसी तरीके से इसका होना चाहिए। तो ये पूरा यहाँ तक का ये हमारा बॉर्डर रेडी है। अब इसी के साइज़ की हमें ज़िप लेनी है और ज़िप को हम मेन बॉर्डर है उसके ऊपर उल्टा रखेंगे। और इससे पहले मैं रनर ऐड कर रही हूँ। आप चाहे तो यहाँ पर दो रनर ऐड कर सकते हैं या फिर एक भी रख सकते हैं। मैंने यहाँ पर दो रनर आमने सामने यूज़ किए हैं। रनर ऐड करने के बाद ये मैं जो बेल्ट है उसके ऊपर ज़िप को उल्टी रखूँगी, यानी कि ज़िप की और फैब्रिक की राइट साइड अंदर की तरफ रहेगी। और फिर हम इसे यहाँ पर सिलाई कर लेंगे। उसके बाद इसे टर्न करना है और देखिए इस तरीके से हम यहाँ पर प्रेस स्टिच कर लेंगे। ये मैं एक बड़ा सा ऑर्गेनाइज़र बना रही हूँ। तो ये देखिए ज़िप अटैच हो चुकी है हमारी। अब यहाँ से हम इसका सेंटर निकाल लेंगे और मार्किंग कर लेंगे। सेम इसी तरीके से हम सेकंड साइड पर भी सेंटर निकालेंगे और मार्किंग करेंगे और इसका जो मिडल है वहाँ पर भी हम सेंटर निकाल देंगे दोनों साइड। अब देखिए जो मेन फैब्रिक है उसका भी मैं साइड से दोनों साइड सेंटर निकाल रही हूँ और यहाँ मिडल में भी हम दोनों साइड मार्किंग कर लेंगे। तो अब जो बेल्ट में हमने मार्किंग किए थे उन सभी मार्किंग को हम यहाँ पर सेट करेंगे। जो मिडल में मार्किंग किया था उसे मैं यहाँ पर अटैच करूँगी इस तरीके से। और यहाँ पर मैंने नीडल की हेल्प से इसे फिक्स कर लिया है। आप पिन का यूज़ भी कर सकते हैं, सेफ्टी पिन का भी यूज़ कर सकते हैं या फिर कच्चे टाँके भी लगा सकते हैं।
अगर इस तरीके से हम पहले से ही सेट करके करेंगे, अगर आप बिगिनर्स हैं तो आपका बहुत ही अच्छे से फिनिशिंग आ जाएगी और बहुत ही अच्छे से ये स्टिच होगा। तो अब देखिए मैंने यहाँ मिडल से ही स्टिचिंग करना स्टार्ट किया है और ये पूरा बॉर्डर जैसे हमने पिन लगाकर फिक्स किया था वैसे हम अटैच कर लेंगे। तो कॉर्नर पर देखिए इस तरीके से आपको टर्न करना है बॉर्डर को और देख लेना है कि सेंटर सही से आपके आ रहे हैं ना सही जगह पर। तो ये बहुत ही आसान मेथड है, इस तरीके से आप इजीली ऑर्गेनाइज़र बना सकते हैं और इस तरीके के ऑर्गेनाइज़र घर में बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होते हैं अलग-अलग चीज़ों के लिए। तो ये हमारा पूरा स्टिच हो चुका है। अब इसे मैं राइट साइड पर टर्न कर लूँगी और यहाँ पर ऊपर हम जो हमारी ज़िप है उसे इस तरीके से पकड़ेंगे और यहाँ ऊपर भी सिलाई कर लेंगे। इस तरीके के ऑर्गेनाइज़र में आप साड़ी ऑर्गेनाइज़ करके रख सकते हैं, बेडशीट, कुशन कवर, वो सब भी आपकी डेली यूज़ की जो आइटम है उसे ऑर्गेनाइज़ करके रख सकते हैं। और ऐसे अनयूजेड फैब्रिक होते हैं उसे भी आप इसके अंदर स्टोर करके रख सकते हैं, ब्लैंकेट को रख सकते हैं। बहुत बहुत ज़्यादा यूज़फुल होते हैं इस तरीके के ऑर्गेनाइज़र। अब जो बचा हुआ फैब्रिक था उसमें से मैंने एक स्ट्रिप बना ली है और स्ट्रिप को देखिए मैं यहाँ पर इस तरीके से आगे की तरफ फिक्स कर लूँगी। तो ये देखिए हमारी स्ट्रिप भी यहाँ पर अटैच हो चुकी है और ये देखिए कितना प्यारा हमारा ऑर्गेनाइज़र बनकर रेडी हो चुका है। इसके अंदर देखिए मैंने बेडशीट रख कर दिखाई है आपको, आप अपनी पसंदगी की चीज़ें रख सकते हैं। सो आई होप दोस्तों ये आइडिया आपको बहुत पसंद आया होगा और आपके लिए यूज़फुल होगा। तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लेना। ऐसे ही और इंटरेस्टिंग और यूज़फुल आइडिया के साथ हम कल फिर मिलेंगे। तब तक के लिए जय भारत।